हलो नमस्कार दोस्तो आज का हमारा टॉपिक है डेकलिंग डूडो 2 का ड्रैवर कैसे इंस्टॉल करते हैं विंडो 11 के अंदर वो देखेंगे और प्लीज गाई यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भू लें चलिए शुरू करते हैं आप अपने सिस्टम के अंदर कोई भी ब्रॉजर ओपन कर लिजिएगा ब्रॉजर ओपन करने के बाद यहां पर आपको गूगल ओपन कर लेना है गूगल ओपन करने के बाद यहां पर आपको टैप कर देना है ब्लैक मैजिक इसके बाद आपक क्लिक कर दिने किलिक करते हैं यह विंडोव न हो जाएगा बांकि इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्टिप्शन में डाल दोंगा या तो आफ इस लिंक को कोपी कर लिजेगा आपने प्राजर की यह में पेश्ट किजीगा इंटर कीजिगा तो भी ड्रक्टली यह पेज ऊपन ह हो जाएगा यहां पर अपर को real work करने के बाद यहां पर क्या और ट्राइफ और लटस्टा धशाय डानलोड इसके निचे देखेगा यहां पर बहुत करना है यहां आपको एक sdk मिल जाएगा . एक normal मिलेगा . तहिसकी निचे आप देखेंगे , यहाँ आपको डू heroic के बारे में बता रहा हो इसलिए आपको विन्डो का oxy डूब्लोऱोट करनेकेलिए इसके उपर आपको क्लिक कर देने, क्लिक करते हैं इस तरह से window open हो जाएगा, आप यदि आप यह detail भरना चाहते हैं तो भर सकते हैं, इसके बाद आप register और download कर सकते हैं, यदि आप बिना register के वे download करना चाहते हैं, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर download only दिख रहा है, इसके window open हो जाएगा, आप आपको यहाँ पर कुछ second wait करना है, कुछ second wait करते हैं, आटोमेटिक यह download start हो जाएगा, यदि आपको case में automatic download start नहीं होता है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर click करकी आपको download करने है, download complete होने के बाद आपको क्या करना है, उस folder का अंदर जाना है, extract all पर क्लिक केज़िएगा, क्लिक करने के बाद इस तरह से extract होने लग जायगा, start complete होने के बाद इस तरह से folder open हो जायगा, यहाँ पर आपको exy दिख जाएगा इसा से install करेंगे, install करने से पहले आपको क्या करने इसके पर आपको right click करना है, इसके बाद आपको property पर नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है ओके करके बाहर आ जाना है अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है या तो आप इसको पर डबल किलिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं या नहीं तो आप इसको पर रैट किलिक करके इंस्टॉल करके आपको next पे क्लिक करना है इसके बाद आपको install पे क्लिक करते हैं इस तरह से window open हो जाएगा यदि आपके case में भी इस तरह से window आते हैं तो आपको क्या करना येस पे क्लिक कर देना है, येस पे क्लिक करते हैं, ये इस्टॉल होना शुरू हो जाएगा, अब आपको कुछ निक करना है, बस यहाँ पे कुछ सकंड वेट करना है, कुछ second wait करने के बाद इस तरह से window open हो जाएगा अब आपको क्या करना यहाँ पर finish पर किलिक कर देना है किलिक करते हैं यह window आजाएगा अब आपको यहाँ पर restart के लिए बोलेगा तो आपको क्या करना yes पर किलिक करके system को आपको restart कर लेना है restart करने के बाद आपको क्या करना है इसको चेक कर लेना है आपका driver install हो गया होगा और प्लीज गया चैनल को subscribe करे like करे share करे thank you